कई लोग क्रिकेट खेलते हैं और ये सपना देखते हैं कि वो किसी दिन भारतिय टीम के लिए खेले, कुछी लोगों का सपना पूरा होता है, लेकिन क्या आपको पता है सबसे अच्छा ड्रीम डेब्यू भारतिय टीम के लिए किस खिलाडी ने किया था, सचिंटेंडूलकर नहीं ना महिंदर सिंग दोनी, ना विराट कोली, ना रोहिष शर्मा, ना कपिल देव, ना सुनिल गावासकर, फिर वो कौन है, मोहमद असुरूती, 1984 में इंग्लेंड के खिलाफ उन्होंने अपना डेब्यू के आप पहले ही मैच में सेंचुरी मारी, उनके नाम पे एक र पर स्वर गांगुली ने बैक टू बैक दो सेंचुरी इंग्लेंड के खिलाफ मारी, अब वो सीरीज में वो मैन ओव दी सीरीज भी रहे, वो उस वक्त टीम में आये थे, जब भारतिया टीम बिलकुल अच्छा नहीं कर रही थी उस दोरे, तीसरे नंबर पर मैं समझता हू नरेंदर हिरवानी, जिन्नोंने अपने पहले ही डेबियो मैच में 16 विकर्ड ले लिया और उस वक्त उनकी उमर मातर 18 साल थी, यह आज तक रिकॉर्ड है कि इतनी कम उमर में 16 विकर्ड अपने पहले ही मैच में लेने वाला ना भारतिया ना इंटरनाशनल कोई भी खिलाड आज तक नहीं हुआ है